Hello students, welcome to RM ENGLISH CLASSES. RM ENGLISH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम ए स्पेशल Experience का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखते हैं। जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसको मैं मार्क कर दिया हूँ, निशान लगा दिया हूँ। ये क्वेश्चन 2021 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप इसको अभी से तैयार करिए ताकि लॉकडाउन में आपकी अच्छी तैयारी हो सके। देखिए पहला क्वेश्चन है, how did the resignation of Gyan Babu affect the principal. तो अगर आप इस पार्ट को नहीं पढ़े हो तो आप चार पार्ट में ये वीडियो अपलोड है, क्योंकि पार्ट बहुत लंबा था, तो आप उसको देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाके, तो तभी आपको पूरा समझ में ताकि आ जाए, क्योंकि क्वेश्चन आंसर ही आना आठ नंबर का आएगा, लेकिन पार्ट आप देख लीजिए, तब आप इसको देखेंगे पूरा समझ में आ जाएगा। तो अगर आप जानते हैं पार्ट के बारे में तो डायरेक्ट भी देख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं पहला question, how did the resignation. Resignation माना होता है इस्तीफा या त्यागपत्र। ज्ञान बाबू, ज्ञान बाबू का इस्तीफा जो है कैसे अफेक्ट मन प्रभावित किया द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल प्रिंसिपल को कैसे प्रभावित किया। तो आंसर है व्हेन ज्ञान बाबू, जब ज्ञान बाबू हैंडेड इन माने हैंडेड इन माने पेश करना, प्रस्तुत करना, his resignation, जब ज्ञान बाबू अपना रेजिग्नेशन जो है प्रस्तुत किए, हैंड इन फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब प्रस्तुत करना, टू द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल को प्रस्तुत किए, इन प्रिंसिपल को दिए, it made him come to his senses, तब इससे उनको अत्यधिक आश्चर्य हुआ। कम टू सेंस माने आश्चर्य होना, तब इससे उनको अत्यधिक आश्चर्य हुआ। ये उस कम माने आना, सेंस माने समझदारी, समझदारी उसमें आ गई, यानी उनको आश्चर्य हुआ कि ऐसे कैसे दे सकते हैं। ही रियलाइज दैट, उन्होंने महसूस किया कि he would not turn out the lady, कि वह औरत को बाहर नहीं निकालेंगे, फ्रॉम हिज हाउस, अपने घर से, कि वह औरत को अपने घर से बाहर नहीं निकालेंगे, क्योंकि पहले सोचे थे निकाल देंगे। So he went to the police commissioner, इसलिए वो पुलिस कमिश्नर के पास गए, टू इन्फॉर्म हिम, उन्हें सूचना देने के लिए, इसलिए वह पुलिस कमिश्नर के पास उन्हें सूचना देने के लिए गए। इस तरह से इसका प्रभाव पड़ा था। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Why did Gyan Babu's wife tell him to put in his resignation. Gyan Babu की पत्नी ने उनसे अपना इस्तीफा देने के लिए क्यों कही थी? क्यों ज्ञान बाबू की पत्नी ने बता दिया ज्ञान बाबू कि जाओ अपना इस्तीफा दे दो, मतलब ज्ञान बाबू उनकी पत्नी ने ज्ञान बाबू से इस्तीफा देने के लिए क्यों कह दिया? या फिर यही क्वेश्चन आ सकता है, why had Gyan Babu to put in in his resignation. Gyan Babu को क्यों हैड टू पुट मतलब इन माने वही देना पड़ा रेजिग्नेशन, अपना ज्ञान बाबू को अपना इस्तीफा क्यों देना पड़ा? तो आंसर क्या होगा? तो Gyan Babu's wife told her husband to put in his resignation. Gyan Babu की पत्नी ने उनसे अपना इस्तीफा देने के लिए कहा बिकॉज क्योंकि she was not ready to turn out the lady from her house at any cost, क्योंकि वह किसी भी कीमत पर महिला को अपने घर से बाहर निकालने के लिए तैयार नहीं थी। And principal did not like her to stay in her house, And principal did not like, और प्रिंसिपल भी नहीं चाहते थे हर उससे to stay in her house कि वह उसके घर में रहे। और प्रिंसिपल नहीं चाहते थे कि वह उससे नहीं चाहते थे कि वह उसके घर में रहे। तो चलिए ये भी हो गया आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। If there ever was goddess, यदि कभी कोई देवी थी सीज वन तो वह वही है, वही है मतलब ज्ञान बाबू की पत्नी है। Who said this and why, यह कौन कहा और किससे कहा? तो इसका आंसर होगा these words are said by the narrator of the story. यह ये शब्द जो है कहानी के नरेटर माने वही वर्णन, कहानी का वर्णन करने वाला, तो कहानी के वर्णन करने वाले के द्वारा कहा गया है। She said these words about the wife of Gyan Babu, वह इन शब्दों को ज्ञान, ज्ञानचंद, सॉरी ज्ञानचंद, ज्ञानचंद या ज्ञान बाबू भी इसका नाम है, ज्ञानचंद इसमें लिख दिया गया है तो, तो ज्ञान बाबू भी अब फिलहाल किताब में आया तो ज्ञान बाबू भी आप कह सकते हैं। वह इन शब्दों को ज्ञान बाबू की पत्नी से कही। She came forward to help the narrator, वह आई फॉरवर्ड माने आगे, to help the narrator of the story, कहानी के वर्णन करने वाले की सहायता करने के लिए वह आगे आई। वह आगे आई थी, वह मतलब वही ज्ञान बाबू की पत्नी आगे आई थी तो नरेटर का सपोर्ट, सपोर्ट करने के लिए। When her husband, when her father, जब उसके पिता एंड फादर इन लॉ और ससुर हेजिटेटेड माने हिचकिचाते थे टू साइड हर, उसका पक्ष लेने के, जब उसके पिता और उसके ससुर उसका पक्ष लेने से हिचकिचाते थे तब वह उनकी मदद करने के लिए आगे आए थे। They were afraid of the government displeasure, they were afraid of, वे डरे हुए थे ऑफ गवर्नमेंट डिस्प्लेजर, डिस्प्लेजर माने अप्रसन्न होना या नाराज़गी, वे सरकार के नाखुश होने से डरते थे। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है कि why did Gyan Babu and his wife go to the lady after husband were arrested. Gyan Babu और उनकी पत्नी क्यों गए थे लेडी, लेडी के पास after her husband was arrested, उसके पति के गिरफ्तार होने के बाद। ज्ञान बाबू और उसकी पत्नी और उनकी पत्नी ज्ञान महिला के पास उनके पति, उसके पति के गिरफ्तार होने के बाद क्यों गए थे? चलिए देखते हैं, अभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही है। तो अब the husband of lady was sent to prison, महिला के पति को जेल भेज दिया गया था बिकॉज क्योंकि he took active part in the freedom movement, क्योंकि वह स्वतंत्रता के लिए आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाए थे। Hence Gyan Babu and his wife went to lady with a proposal to help her, इसलिए ज्ञान बाबू और उनकी पत्नी वेंट टू लेडी, उस लेडी के पास गए विद ए प्रपोजल, प्रस्ताव के साथ के लिए, टू हेल्प हर, उसके सहायता के, उसके सहायता के प्रस्ताव के लिए गए थे। अगला क्वेश्चन है what were the political agitators fighting for in Premchand story. Premchand की कहानी में राजनीतिक आंदोलनकर्ता क्यों लड़ रहे थे? आंदोलनकर्ता एजिटेटर्स माना होता है फाइटिंग फॉर उनके लिए, किस चीज़ के लिए लड़ रहे थे? आंसर होगा the political agitators were fighting for the freedom of the country. तो द पॉलिटिकल एजिटेटर्स राजनीतिक आंदोलनकर्ता were fighting for the freedom of their country, अपने देश की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे।
अगला क्वेश्चन है how did the wife react to her husband's imprisonment पत्नी अपने पति के इम्प्रिजनमेंट माने कैद, पति के कैद हो जाने पर कैसी रिएक्ट माने प्रतिक्रिया की, कैसे प्रतिक्रिया की या क्या कही? तो आंसर होगा when most important question तो when the court gave its judgment जब न्याय, न्यायालय ने अपना निर्णय दे दिया द वाइफ वाज शॉक्ड तब पत्नी आश्चर्यचकित हो गई थी दैट कि for a simple act of her husband कि उसके सिंपल कार एक्ट साधारण कार्य के लिए ऑफ़ हर हस्बैंड उसके पति के ऑफरिंग माने देना, पान एंड शरबत, पान और शरबत दे देने के नाते। He was sent to jail उन्हें जेल हो गई। इन हर माइंड उसके दिमाग में it was a mockery of justice या न्याय का एक मॉकरी माने उपहास था। She had contempt for the court court से उसकी कॉन्टेम्प्ट माने घृणा, उसको घृणा हो गई थी, नफरत हो गई थी। अगला क्वेश्चन है what idea of the times आप what idea of the times समय का क्या विचार do you gather from the story special experience एक स्पेशल कहानी से आप समय के किस प्रकार या का, क्या विचार आप जो है इकट्ठा करते हैं, समय के हिसाब से क्या विचार आप इकट्ठा करते हैं? तो आंसर होगा through Munshi Premchand story special experience Munshi Premchand की कहानी स्पेशल Experience के माध्यम से we come to know हमें यह जानकारी होती है दैट की that age was the age was of our darkness of slavery that age was कि वह युग था the age of our darkness of slavery हमारे गुलामी के अंधकार का युग था। It is the story of pre 1947 यह उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले की कहानी है। When we got freedom from slavery जब हम दासता से स्वतंत्रता प्राप्त किए थे। We come to know the tyranny we come to know माने हमें जानकारी होती है। The tyranny tyranny माने अत्याचार एंड प्रेशर माने दबाव ऑफ इंग्लिश अंग्रेज़ों के फ्रॉम this story इस कहानी से हमें इस कहानी से अंग्रेज़ों के अत्याचार और उनके दबाव के बारे में जानकारी होती है। अगला क्वेश्चन है शी वाज फ्लिंट आउटसाइड वह बाहर से कठोर थी गोल्ड इनसाइड और अंदर से सोना थी, मतलब वह उदार हृदय की थी। Who says this या कौन कहा अबाउट हम किसके बारे में कहा and what does it suggest और इस यह किस तरफ सुझाव देता है। आंसर होगा it is said by the narrator of the story about Gyan Babu जो है यह कहानी को कहने वाले के द्वारा, ये कहानीकार के द्वारा ज्ञान बाबू की पत्नी के लिए कहा गया है, मतलब जो कहानी कह रही है तो उसके द्वारा ज्ञान बाबू की पत्नी के, के लिए कहा गया। It suggested यह सुझाव देता ज्ञान बाबूज वाइफ लुक्ड कमांडिंग कि ज्ञान बाबू की पत्नी जो है looked commanding and rough outwardly बाहर से कठोर दिखाई देती थी। कमांडिंग एंड रफ मतलब आउटवर्डली मतलब बाहर से रौबदार दिखाई देना या कठोर दिखाई देना। But her heart was full of sympathy लेकिन उसका हृदय सहानुभूति से भरा हुआ था। शी वाज एज प्योर वह उतना पवित्र थी एज गोल्ड जितना कि सोना।
अगला है do you agree with the response, क्या आप उस उत्तर से सहमत हैं whose husband had been jail, जिसके पति को जेल भेज दिया गया था, क्या उसके रिस्पांस बने हुए उत्तर से या प्रतिक्रिया से सहमत हैं। Give reasons in support of your answer, अपने उत्तर के समर्थन में कारण दीजिए। Based on the story special experience, special experience कहानी के आधार पर उत्तर के समर्थन में कारण दीजिए। आंसर होगा yes I agree with her response, हाँ मैं उसके उत्तर से सहमत हूँ। बिकॉज क्योंकि she did so for for the cause of country's freedom, क्योंकि वह देश की स्वतंत्रता के लिए ऐसा की। इन फेवर ऑफ सत्याग्रह, सत्याग्रह के पक्ष में। अगला है what was the special in the story special experience, special experience में कहानी में क्या विशेष बात है, तो आंसर होगा in the story special experience there was patriots like Gyan Babu and his wife. Special experience कहानी में ज्ञान बाबू और उनकी पत्नी जैसे पैट्रियाट्स मतलब देशभक्त थे, हु सेक्रीफाइस देयर जो their all to help the narrator, जो कहानीकार के सहायता करने के लिए अपना सब कुछ बलिदान कर दिए। अगला क्वेश्चन है who was jailed and why, किसको जेल किया गया था और क्यों। नरेटर्स, आंसर होगा narrator's husband on a hot May afternoon, नरे एक गर्मी के दोपहर को कहानी करने वाले के पति को, ठीक है, सर्व्ड एंड पान, ठीक है, सर्व्ड एंड पान, शरबत एंड पान, सर्व्ड शरबत एंड पान, जिसने शरबत और पान दे दिया था टू पॉलिटिकल स्टेटस, राजनीतिक आंदोलन करता को। तो कह रहे हैं कि कहने का मतलब यह है गर्मी के मौसम में मई के महीने में दोपहर को कहानीकार के पति ने राजनीतिक आंदोलनकर्ता को शरबत और पान दे दिया था, सो ही वाज जेल, इसलिए उनको जेल हो गई थी। इस तरह से ये सारे क्वेश्चन खत्म हो गए। आई होप वीडियो पसंद आओ, वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि और भी अब शॉर्ट स्टोरी आज खत्म हो गया, आपको और भी प्रोज की, मर्चेंट ऑफ वेनिस, पोएट्री, ये सारी वीडियो आपको मिलते रहे। Thanks for watching, keep learning, keep supporting. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।